अगर आप बिहार राज में रहते हो तो आपको यह जानकारी होनी बहुत जरूरी है क्योंकि बिहार सरकार ने जमीन से समंदित एक बहुत बड़ा बदलाव किया है अगर आपने जमामंदिर ने नाम नहीं चड़ा रखा है तो आप जमीन को बेच नहीं सकते हो ना ही किसी सरकारी योजना का लाब उठा सकते हो 90% लोग जो हैं अभी भी दादा पर दादा की प्रोपर्टी पर रह रहे हैं और अधिकार तो उनका है लेकिन जमामंदि में उनका नाम नहीं चड़ा हुआ है और अगर आप चाहते हो कि अपने जमीन को बेचना या फिर कसी सरकारी योजना का लाब उठाना तो आप नहीं उठा सकोगे पूरी जानकारी दूँगा वीडियो में बने रहो मेरी चैनल को सब्सक्राइब पर करें रख लो आगे मैं इसी प्रकार की जानकारिया लाता ही रहता हूँ साथी साथ नोटिफिकेशन बिलको भी जब दबा लेना है वीडियो पसंद आई तो लाइक कर लेना दोस्तों के शाथ सेर कर लेना चलो आगे बड़ते हैं वीडियो के तरफ अब बात करते हैं कि कैसे आप अपना नाम जमामंदी में चलवा सकते हो और किस प्रकार की योज आपको किस दस्तावेung को अपने पास रखना पढ़ेगा उस दस्तावेज हैं मदर डी जो हैं जो आपके दादा परदादा की नाम से चलती आरहे हैं उसको रखना पढ़ेगा वन स्विरिक्ष के आधार पर आपको ये दिखलाना पड़ेगा कि आप जो हैं उस बंसावली में आते हो और उस बंसावली में कितने फरीकान हैं क्योंकि जितने भी प्रपरटी आपके दाधा-परदादा के नाम से हैं उस सारे फरीकान में बटनी हैं जब तक आप अपने ब और्गेज रखना चाहते हो, किसी सरकारी आवास का जो मिलता है उसका लाब उठाना चाहते हो, तो इस प्रकार की योजनाव सभी अगर बंचित हो जाओगे, अगर आपने जवावन्दी में नाम नहीं चलवाए, अब क्या योजनावी चलाए गई है सरकार के द्वारा, हर प जुमिशुधार अधिनियम के अंतरगत, आप अपना जवावन्दी में अपना नाम करेक्शन करा के अपना नाम चलवा सकते हो, अब क्या है कि नाम चलवाने के लिए जो जो सबसाय है इस लोगों के शामने आ रही है, वो ये है कि पूरु में किसी भी प्रकार का कोई बट बटवारे के, तो क्या उनकी नाम जो है उस पे चड़ेगी नहीं, बिल्कुल नहीं, आपको अपना नाम जवामन्दी पे चलवाने के लिए आपके पस बटवारा होना बहुत मस्त है, चाहे पर वो पंचों के दवारा बटवारा किया गया हो, या फिर पार्टिशन डीड क के दवारा बटवारा किया गया हो या फिर रिज्ट्र डीड के दवारा बटवारा किया गया हो, अगर आप अपना हिस्सा डिखाने में शक्षम है, तो आपका नाम जो है जमामन्दे में चड़ जायेगा, दस्तावेजों में जो है आपको वनसावली, एक आवेदन, मदर और आपका जो partition का area है वो सिज को circle officer के यहां सामने दिखाना पड़ेगा या फिर आप camp में जाके इस चीजों को दिखलाओ और circle officer जो करमचारी को है उसको direction देंगे कि उसके जाके verification करो और जो तहसिलडार जो होते है करमचारी को आदेश देंगे और वो आपके गाउं में आएंगे आपके मोझे में आपके जमामंदी का शिनाक्त करेंगे कि वो कितने फरीकानों के अंतरगत बटना है या पर कितने फरीकानों के पास यह जमीन बट चुकी है अगर सबके हिसे में अल्रडी जमीने बटी हुई ही है तो सबके हिसे का नाम अलग-अलग रईयत के रूप में जो है जमामुने में चड़ जाएगा अगर आप अपना हिससा सिर्फ निकालना चाहते हो तो सरकील अफिशर के यहां जाके आप आप वहाँ पर चल जाएगा, वहाँ अभी अगर कोई भी परिकान अगर सहमत नहीं है तो आप partition shoot में जा सकते हो, partition shoot में कुछ समश्याओं का सामना करना पर सकता है, वो long समय पर भी चलता है, लेकिन अगर partition clear है, अगर तीन भाई है और तीन हिशा होना या चार भाई है, चार हिशा होना है, तो आप partition shoot separate file कर दो, क्योंकि partition में वो fixed area आपको मिलना ही मिलना है, तो जब तक 89 का process होगा, यानि DLSA के दवारा, आप वहाँ जागे शमजोता करके, 4-5 मेना में degree हासिल कर सकते हो, और उस degree के आधार पर आप जिमामंदी में अपना नाम चुड़वा सकते हो, और अ आप लाब उठा शकते हो, मैंने आपको पहले ही कहा है कि मंगलबाद, बुद्वार और बिश्पत बार को हर प्रकंड में पंचायत इस तर पर क्रेंप की विवस्ता की गई है, और केंप में जाके आपना नाम चुड़वा सकते हो, और नाम चुड़वाने के बाद आप सर प्रकंड कारी युजना का लाब उठाशकोंगे, ना ही आप जो है जमिन को बेच सकते हो, घर बनाके रह सकते हो, वो अलग मेटर है, अपना काम खूद कर सकते हो, अलग मेटर है, लेकिन अगर आपको किसी भी प्रकार का खरीत परोक्त करना है, बेचना है, तो जमामंदी म नाम का करेक्शन होना बहुत जरूरी है, आसा करता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है, तो मेरे चानल को सब्क्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ सेर कर सकते हो, आगे मैं इसी प्रकार का आप जया मारा जया है